नमस्ते दोस्तों, आज हम ramban series का पांचवा चैप्टर लेकर के आए हैं, वन्यजीव अभ्यारण्य। ठीक है, तो वन्यजीव अभ्यारण्य की यदि हम बात करें तो ये भी स्टैटिक जीके के लिहाज से काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो इसके प्रीवियस ईयर हम आज इसमें करेंगे ramban static gk का, जैसे कि मैं आपको प्रीवियस ईयर पूरे करवा रहा था, तो आज ये हमारा पांचवा लेक्चर होगा। ठीक है, तो देखिए हम क्वेश्चन की तरफ डायरेक्ट बढ़ते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन क्या है, नामीबिया से लाए गए चीतों को किस national park में स्थित किया गया है? तो Kuno national park. Kuno national park काफ़ी चर्चा में रहा है। प्रधानमंत्री मोदी जी जब गए थे कूनो national park पे और इनको चीतों को जो नामीबिया से लाए गए थे तो उनको निकाला था उन्होंने। ठीक है, तो किस प्रदेश में हो जाएंगे? मध्य प्रदेश में कूनो national park. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिंगालीला rastriya udayan भारत के किस राज्य में स्थित है? तो पश्चिम बंगाल में स्थित है। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में स्थित है। ठीक है, अगला यदि हम देखते हैं तो रंगनाथिट्टू, रंगनाथिट्टू पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो कहाँ पर हो जाएगा? कर्नाटक में हो जाएगा। कहाँ पर? कर्नाटक में। ठीक है, अगला यदि हम देखते हैं क्वेश्चन यहाँ पे, तो कीबुल लामजाओ rastriya udayan, कीबुल लामजाओ rastriya udayan एकमात्र तैरता हुआ, एकमात्र तैरता हुआ rastriya udayan है जो कहाँ पर स्थित है? मणिपुर में। अब दोस्तों ये तैरता हुआ कैसे है? एक झील है, ठीक है, क्या है? एक झील है और इस झील में बीच बीच में ऐसे टीले निकले हुए हैं मिट्टी के, जिसमें, जिसमें से अगल यहाँ पे किनारों में सब जगह पानी भरा हुआ है इनके बीच में, और ये बस थोड़ी थोड़ी ज़मीन इसके बीच में दिखती है। ठीक है, तो यहाँ पर घास है और यहाँ पर एक हिरन पाया जाता है जिसको संघाई हिरन बोलते हैं। ठीक है, उसको उछलता हुआ या नाचता हुआ हिरन भी बोलते हैं, क्योंकि आप सोचिए कि ये जैसे मिट्टी के छोटे छोटे टीले हैं तो इनमें से एक टीले में से दूसरे टीले में जाएगा, तो इसलिए उसको डांसिंग हिरन भी बोलते हैं। ठीक है, तो आप इनको इस तरीके से याद रखेंगे। केबुल लामजाओ national park जो है तो वो एकमात्र तैरते हुए राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। ठीक है, और यहाँ पे ये जो झील है तो ये पूर्वोत्तर भारत की, इस झील का क्या नाम है? इस झील का नाम है लोकटक झील। क्या नाम है? लोकटक झील। लोकटक झील नाम है। तो ये जो लोकटक झील है तो ये पूर्वोत्तर भारत की एकमात्र मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। ठीक है ना, मीठे पानी की पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी झील है, आप इसको भी याद रखेंगे। लोकटक झील पे केबुल लामजाओ rastriya udayan स्थित है। ठीक है, तो आगे देखते हैं, भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य कर्नाटक में स्थित है। कहाँ पर? कर्नाटक में। तुलिप उद्यान किस स्थान पर स्थित है? तुलिप स्थान, तुलिप उद्यान तो तुलिप उद्यान किस किस प्रदेश में स्थित है? तो इसमें तो मुसियारी जो दिया है तो ये जगह का नाम है, ये लेकिन कहाँ पर है? उत्तराखंड में, ठीक है, उत्तराखंड के मुसियारी में है, ठीक है, उत्तराखंड के मुसियारी में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, 2019 के उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो भारत में 104 राष्ट्रीय उद्यान थे 2019 के अनुसार, अभी 2023 में 106 हो गए हैं, ठीक है। अभी देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष शुरू किया गया? तो भारत में प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में शुरू किया गया। और इसके साथ में दोस्तों आप ये और याद कर लीजिएगा कि प्रोजेक्ट जो एलिफेंट है तो नाइनटीन थर्टी, 1992 में स्टार्ट किया गया, उन्नीस सौ बानवे में चालू किया गया, तो आप इसको भी याद रखेंगे, प्रोजेक्ट एलिफेंट, प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट एलिफेंट, ठीक है। बक्सा टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? तो पश्चिम बंगाल में, ठीक है। बांदीपुरा राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में, ठीक है, बांदीपुरा का राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में। चंदौली राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र में, चंदौली राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र में, ठीक है। अब दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पे मैं और बता देता हूँ, जैसे आगे शब्द आएगा बायोस्फीयर रिजर्व या जैवमंडल, ठीक है। तो जैवमंडल और राष्ट्रीय उद्यान में अंतर क्या है? जो जैवमंडल होता है, जो जैवमंडल होता है तो ये एक बड़ा क्षेत्र होता है, ठीक है। ये क्या होता है? एक बड़ा क्षेत्र होता है और इसमें जो हो तो कई सारे राष्ट्रीय उद्यान एक ही बायोस्फीयर रिजर्व में, जैवमंडल में कई सारे राष्ट्रीय उद्यान भी शामिल होते हैं, ठीक है। तो आप इसको याद रखेंगे कि जो बायोस्फीयर रिजर्व होता है, जैवमंडल होता है, तो वो बड़ा क्षेत्र में बड़ा होता है और राष्ट्रीय उद्यान उसकी अपेक्षा छोटे होते हैं, ठीक है। और जो बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं तो उनमें से देखिए हमारे यहाँ पे अभी कितने हैं? अट्ठारह हैं। कितने हैं पूरे भारत में? अट्ठारह बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है। और यदि हम इनकी बात करें राष्ट्रीय उद्यानों की तो 106 या तो 107 होंगे, आप इसको चेक कर लेंगे, ठीक है। 106 या तो 107 इनकी संख्या होगी, ठीक है। सबसे अधिक कहाँ पर होंगे? एमपी में होंगे, ठीक है। आगे हम देखते हैं यहाँ पे आ, पहला भारतीय रिजर्व कौन, भारत पहला भारतीय रिजर्व वन कौन सा है? तो सतपुड़ा राज राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा है? सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। ये सतपुड़ा वाला कहाँ पर है? एमपी में, ठीक है। आगे देखते हैं, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड में, ठीक है, नंदा देवी। और नंदा देवी चोटी भी उत्तराखंड में है, तो उसी के आसपास का क्षेत्र ही है नंदा नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। आगे हम देखते हैं यहाँ पे वन विहार rastriya udayan किस शहर में स्थित है? तो भोपाल में, यानी एमपी में, भोपाल में अर्थात एमपी में, ठीक है। तो सिंगालीला rastriya udayan किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल में। सिंगालीला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो पश्चिम बंगाल में। राजाजी राष्ट्रीय पार्क किसका एक प्राकृतिक आवास है? राजाजी पार्क एशियाई हाथी का एक प्राकृतिक आवास है। और ये राजा जी कहाँ पे है? यूके में। यूके में मतलब उत्तराखंड में। कहाँ पर? उत्तराखंड में, ठीक है। तो उत्तराखंड में ये मिलेगा। किस राज्य में आ, किस राज्य में बार नवापारा वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो छत्तीसगढ़ में। कहाँ पर? छत्तीसगढ़ में। अब देखिए अगले क्वेश्चनों की तरफ हम बढ़ते हैं और यहाँ पर अगला क्वेश्चन है हमारे सामने कि लाओ खोवा वन्य जीव अभ्यारण्य किस नदी के तट पर है? किस नदी के दक्षिणी तट पर है? तो ब्रह्मपुत्र नदी के, ब्रह्मपुत्र नदी नदी के जो तो दक्षिणी तट पर हमारा लाओ खोवा है। और लाओ खोवा किस राज्य में है? तो असम में। कहाँ पर है? असम में, ठीक है। आप इसको भी याद रखेंगे, असम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, किस राज्य में गहिर माथा समुद्री अभ्यारण्य स्थित है? तो उड़ीसा में। कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा में स्थित है, ठीक है। गहिर माथा समुद्री अभ्यारण्य उड़ीसा में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पक्के अभ्यारण्य, पक्के बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में है? पक्के बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, पेंच टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? पेंच टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में स्थित है। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान है? तो मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी नदी रातापानी वन्यजीव अभ्यारण्य से निकलती है? तो बेतवा नदी, ठीक है ना। बेतवा नदी जो यमुना की सहायक नदी है, ठीक है। तो बेतवा नदी यमुना की सहायक नदी है, उसके वो कहाँ से निकलती है? रातापानी वन्यजीव अभ्यारण्य के पास से। और ये रातापानी वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे हो जाएगा? एमपी में, क्योंकि बेतवा एमपी से निकलती है, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन, किस राज्य में पोबी तोरा वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? तो पोबी तोरा वन्यजीव अभ्यारण्य असम में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, मानस rastriya udayan किस जगह है? तो असम में है। पलामू टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? झारखंड में है। पलामू टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? झारखंड में है। इरावीकुलम, इरावीकुलम rastriya udayan कहाँ पर है? तो केरल में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नागरहोल rastriya udayan किस राज्य में है? तो कर्नाटक में है। कहाँ पर है? कर्नाटक में है। केवलादेव rastriya udayan कहाँ पर है? राजस्थान में, ठीक है। केवलादेव राष्ट्रीय, केवलादेव rastriya udayan राजस्थान में। अगला क्वेश्चन है, gulf of Mannar Mannar national park, marine national park कहाँ पर है? तो तमिलनाडु में। अब इसको ऐसे याद कर सकते हैं कि जैसे मन्नार की खाड़ी है तो तमिलनाडु में स्थित है, है ना, तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में है, ठीक है, मन्नार की खाड़ी में, मन्नार की खाड़ी। थट्टेकड़ पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो केरल में। कहाँ पर? केरल में। अगला क्वेश्चन है, सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? राजस्थान में। बांधवगढ़ rastriya udayan किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? कर्नाटक में, ठीक है। किस राज्य में दम्पा टाइगर रिजर्व स्थित है? तो मिजोरम है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो wildlife sanctuary rastriya udayan यानी national park से क्वेश्चन आते हैं तो ज़्यादातर क्वेश्चन आपको यही मिलेंगे कि किस राज्य में स्थित है, ठीक है। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं कि जैसे उसमें टाइम डेट दे देता है कि कब ये जो हो तो rastriya udayan खुला, कब घोषित किया गया? तो ये क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, लेकिन ज़्यादातर आपको क्वेश्चन कैसे मिलेंगे कि जो तो किस राज्य में स्थित है, ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है। ये तो कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि ये rastriya udayan किस जीव के लिए फेमस है। तो जब कोई बहुत ज़्यादा जीव उस, उस rastriya udayan में रहते हैं बड़ी बड़ी मात्रा में, तो उसके लिए कभी-कभी पूछा जाता है। जैसे काजीरंगा national park, उसमें कौन से जीव रहते हैं, किसके लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है, तो एक सींग वाले गेंड़ा की तरह, एक सींग वाले गेंड़ा के लिए। तो इस तरीके के क्वेश्चन कभी-कभी आते हैं, ठीक है, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन राज्यों को पूछने के लिए आते हैं, ठीक है। पेरियार national park किस पर्वत श्रृंखला में है? पेरियार national park किस पर्वत श्रृंखला में है? तो पश्चिमी घाट में हो जाएगा। कहाँ पर? पश्चिमी घाट में। और ये पेरियार देखिए कहाँ पर है? पेरियार नदी आपने नाम सुना होगा, तो पेरियार नदी केरल में बहती है, ठीक है। तो ये यहाँ पर हो जाएगा केरल में। ये national park कहाँ पर है? केरल में, ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे यहाँ पे पेरियार टाइगर रिजर्व। देखिए अगला क्वेश्चन यही है कि केरल में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है तो सुंदरबन टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो पश्चिम बंगाल में, ठीक है, सुंदरबन टाइगर रिजर्व, ठीक है, कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। अगला देखते हैं सिमलीपाला टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? उड़ीसा में। कहाँ पर? उड़ीसा में है, ठीक है, सिमलीपाला टाइगर रिजर्व उड़ीसा में है। और इसको याद रखिए दोस्तों, इसका नाम कैसे आया है? ये जो सिमलीपाला है, तो सिमलीपाला एक नाम है, जैसे सफ़ेद जो कपास होता है, तो कपास में एक टाइप होती है जिसके जो फल होते हैं तो उसका कलर रेड होता है। कैसा होता है? रेड कलर का कपास का बाहर का जो आवरण होता है वो रेड कलर का होता है, ठीक है, इस तरीके से। और फिर इससे बाहर कपास निकलता है, तो इसको क्या बोलते थे? सेमल, सेमल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेमल। तो ये वहीं से नाम निकला है सिमलीपाल। तो ये सेमल के पौधे यहाँ पर पाए जाते हैं, एक प्रकार का कपास है, तो इसलिए इसका नाम सिमलीपाल हो गया, ठीक है। अन्नामलाई टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो अन्नामलाई कहाँ पर है? तमिलनाडु में। कहाँ पर? तमिलनाडु में हो जाएगा, ठीक है, अन्नामलाई तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Panna tiger reserve, Panna tiger reserve Madhya Pradesh में, ठीक है, मध्य प्रदेश में। पन्ना के हीरे, ठीक है, पन्ना के हीरे फेमस है। Amrabad tiger reserve Telangana, Amrabad tiger reserve Telangana. अगला क्वेश्चन है इंद्रावती टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? छत्तीसगढ़ में। कहाँ पर? छत्तीसगढ़ में स्थित है, ठीक है। अगला देखते हैं दांडेली वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो कर्नाटक में है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कंचनजंगा rastriya udayan, कंचनजंगा rastriya udayan कहाँ पर है? सिक्किम में। कहाँ पर है? सिक्किम में। और ये कंचनजंगा चोटी सिक्किम में है, तो उसी के आसपास का क्षेत्र rastriya udayan है, ठीक है। गिर के जंगल किस राज्य में स्थित है? गिर national park तो गुजरात में है, ठीक है। और ये किसके लिए फेमस है? शेरों के लिए फेमस है, ठीक है ना, एशियाई शेर, ठीक है। अगला देखते हैं पंच पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन, बांधवगढ़ rastriya udayan मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, दाचीगाम rastriya udayan कहाँ पर है? दाचीगाम rastriya udayan जम्मू कश्मीर में। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुधवा टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, कलक्कड़ मुंडन थुराई टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? तमिलनाडु में। कहाँ पर है? तमिलनाडु में। कवल टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? तेलंगाना में। कहाँ पर? तेलंगाना में। रणथंभौर rastriya udayan राजस्थान में। कहाँ पर? राजस्थान में। काजीरंगा rastriya udayan कहाँ पर है? असम में, ठीक है, असम में। और ये एक सींग वाले गेंड़ा के लिए प्रसिद्ध है। कान्हा टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। अगले क्वेश्चनों की ओर हम चलते हैं, तो यहाँ पे देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है, मेल घाट बाघ अभ्यारण्य कहाँ पर है? मेल घाट बाघ अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये हमारा महाराष्ट्र में है। कहाँ पर? महाराष्ट्र में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, साइलेंट वैली national park किस राज्य में है? तो केरल में है, ठीक है। और साइलेंट वैली भी क्वेश्चन आता है, साइलेंट वैली कहाँ पर है? तो ये केरल में वही है, ठीक है, वो उसी के आसपास का क्षेत्र national park में बदला गया है। हिम तेंदुआ का निवास स्थान हेमिस national park कहाँ पर है? तो लद्दाख में है, ठीक है। हिम तेंदुआ और हेमिस, ठीक है, हिम से हेमिस हो जाएगा, ठीक है, और यानी बर्फ, तो बर्फ लद्दाख में ही रहती है, ठीक है, लद्दाख जम्मू कश्मीर में। तो अगला क्वेश्चन है, गोइंदी rastriya udayan कहाँ पर है? तो तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन है, विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ पर है? भागलपुर बिहार में। कहाँ पर? बिहार में, ठीक है, बिहार में, ठीक है। मतलब इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ आपको। जैसे विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन है, तो ये हमारी डॉल्फिन की बात हो रही है, किसकी? डॉल्फिन की। तो डॉल्फिन हमारी जो मछली है, मछली नहीं है, या ये क्या है, एक आ, क्या है, स्तनधारी पशु है, जलीय पशु, ठीक है, जलीय जीव है, ठीक है, जलीय जीव है, ठीक है ना। तो ये जो डॉल्फिन है क्या है, जलीय जीव है। अब इसको जो तो राष्ट्रीय जलीय जीव कब घोषित किया गया? तो 2009 में घोषित किया गया था। 2009 में इसको राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया, ठीक है। और इसके बाद 2020 में इसको 2020 में इसको इसके पहले इसका नाम क्या है, जो वैज्ञानिक नाम है तो वो क्या है, प्लांटेनिस्टा, प्लांटेनिस्टा इस तरीके के है आपका, प्लांटेनिस्टा, प्लांटेनिस्टा और गंगेटिका, ठीक है, गंगेटिका इस तरीके का इसका नाम है, इसका वैज्ञानिक नाम है, तो आप इसको बिल्कुल भूलिएगा नहीं, ठीक है। इसके अलावा इसमें और क्या बात है, इसमें यह है कि इसमें इसकी जो इसको दिखता नहीं है, क्या नहीं है, इसको दिखता नहीं है, ठीक है ना, देख नहीं सकती, देख नहीं सकती, तो ये देख नहीं सकती, ये शिकार कैसे करती है, शिकार करती है पराश्रव्य ध्वनियाँ छोड़ करके। यहाँ पे साइड में बताते हैं थोड़ा सा, देखिए ये क्या, डॉल्फिन, ठीक है। किसकी बात हम कर रहे हैं? डॉल्फिन की बात कर रहे हैं, ठीक है, डॉल्फिन की, ठीक है। तो ये देख नहीं सकती, तो किससे पता करती है शिकार का? पराश्रव्य ध्वनियों से। किससे? पराश्रव्य ध्वनियों से पता करती है, ठीक है। 2009 में 2009 में इसको राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया। फिर 2020 में इसके लिए इसके लिए क्या किया गया? इसके सुरक्षा के लिए इसको प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट डॉल्फिन चालू किया गया। कब चालू किया गया? 2020 में प्रोजेक्ट डॉल्फिन चालू किया गया, ठीक है। इसको याद रखेंगे आप। इसका जो हो तो वैज्ञानिक नाम क्या है? इसका वैज्ञानिक नाम है प्लांटेनिस्टा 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 गंगेटिका। क्या नाम है? प्लांटेनिस्टा गंगेटिका, ठीक है। तो आप इसको भूलिएगा नहीं, प्लांटेनिस्टा गंगेटिका। और ये कहाँ मिलेगी? गंगा और गंगा की सहायक नदी यानी ब्रह्मपुत्र और भी आ, कुछ सहायक नदियों में ये देखने को हमें मिल जाती है, ठीक है। इसको भी आपको याद रखना है कि इनको दिखता नहीं है, ये पराश्रव्य ध्वनियों से अपने शिकार का पता करती हैं, ठीक है। और इसको स्थानीय भाषा में क्या बोलते हैं? सुसु बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सुसु बोलते हैं। आप इसको भी याद रखेंगे, इसको स्थानीय भाषा में सुसु बोलते हैं। और ये कहाँ पर मिलेगी? गंगा और गंगा की सहायक नदियों में। 2009 में इसको राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया। 2020 में 15 अगस्त 2020 में इसको जो हो तो प्रोजेक्ट डॉल्फिन चालू किया गया। प्लांटेनिस्टा गंगेटिका इसका जो हो तो वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। तो आप इसको इतनी बातें इसमें याद रखेंगे। अगले क्वेश्चनों की ओर हम बढ़ते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अब अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, थोड़ा सा इसको इरेज कर देते हैं दोस्तों। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा डोंगोंग डोंगोंग किस स्थान का स्थान पर मंडल संरक्षण क्षेत्र का प्रमुख जीव है? तो मन्नार की खाड़ी। कहाँ पर? मन्नार की खाड़ी जो है तो डोंगोंग डोंगोंग जो है तो मन्नार की खाड़ी के पास स्थित है, ठीक है, मन्नार की खाड़ी के पास, ठीक है। अगला क्वेश्चन है रणथंभौर rastriya udayan कहाँ पर है? तो राजस्थान में। कहाँ पर हो जाएगा? राजस्थान में। अगला क्वेश्चन है वांसदा rastriya udayan कहाँ पर है? तो गुजरात में। कहाँ पर? गुजरात में। अगला क्वेश्चन है गुरु घासीदास rastriya udayan किस राज्य में है? गुरु घासीदास rastriya udayan छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। और दोस्तों आपको याद होगा कि मैंने इनके बारे में, गुरु घासीदास के बारे में पिछले लेक्चर में कुछ चर्चा की थी। गुरु घासीदास जो थे तो इनको सतनामी सतनामी जो समाज है तो उनके संस्थापक के रूप में जाना जाता है, ठीक है ना। आगे देखते हैं। और ये सतनामी सतनामी लोग जो थे तो औरंगजेब के समय में इन्होंने क्या किया था, एक विद्रोह किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कतरनिया घाट वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ब्रह्मगिरी वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो कर्नाटक में। कहाँ पर? कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन है बनकापुर मयूर अभ्यारण्य कहाँ पर है? कर्नाटक में, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, किश्तवाड़ा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में। कुलिक पक्षी अभ्यारण्य, कुलिक पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो पश्चिम बंगाल में, ठीक है। ओरांग राष्ट्रीय उद्यान जिसे राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, वह किस राज्य में है? ओरांग राष्ट्रीय उद्यान असम में, ठीक है। फेमस राष्ट्रीय उद्यान है, आप भूलेंगे नहीं। अगला क्वेश्चन है, गिर का वन शेरों के लिए प्रसिद्ध है, यह किस राज्य पर स्थित है? तो गुजरात में, ठीक है। किस राज्य में स्थित है? गुजरात में स्थित है। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का राज्य पशु बारह सिंघा कहाँ पाया जाता है? तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है, जो एमपी का राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। दचिगाम राष्ट्रीय उद्यान किस से संबंधित है? तो हंगुल से संबंधित है, हंगुल या कश्मीरी स्ट्रैग से। ये जो हंगुल है ना दोस्तों, हंगुल हिरन का नाम है। किसका नाम है? हिरण का नाम है। और ये एक प्रकार की हिरण की प्रजाति है, ठीक है। तो आप इसकी इमेज ज़रूर मेरे कहने से निकाल करके देखिएगा आप अपने फ़ोन में, ठीक है। हंगुल जो आ, हमारा कश्मीरी स्टैग भी इसको बोलते हैं, हंगुल या कश्मीरी स्टैग, ठीक है। दचिगाम national park में पाया जाता है, आपको देखने में ये बारह सिंघा की तरह लगेगा, ठीक है। अगले क्वेश्चनों की ओर हम बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमारा है अचान कमार वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो छत्तीसगढ़ में। कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में, ठीक है। कुमारा कोम पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो केरल में है। कहाँ पर है? केरल में। ब्लैक बग राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो गुजरात में। ये जो ब्लैक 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 बक है, तो ये ब्लैक बक भी हिरण की प्रजाति है। किसकी? हिरण की प्रजाति है। इसमें ऊपर जैसे हिरण है तो ऊपर का हिस्सा, इसके पीठ का हिस्सा काला होता है और नीचे इसके नीचे तरफ जो हो तो सफ़ेद होता है, ठीक है। तो आप इसकी भी इमेज निकाल के देख सकते हैं फ़ोन में। तो ब्लैक बग राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? गुजरात में। ओखला पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। ओखला पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। अगला देखते हैं, गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। अगला क्वेश्चन है, सतपुड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? होशंगाबाद मध्य प्रदेश में। होशंगाबाद मध्य प्रदेश में, ठीक है, होशंगाबाद मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सागौन वन का क्षेत्र सर्वाधिक है? तो मध्य प्रदेश में हो जाएगा, ठीक है। मिजोरम में स्थित फवांगपुई राष्ट्रीय उद्यान, मेर मिजोरम में स्थित फवांगपुई राष्ट्रीय उद्यान किस नाम से जाना जाता है? तो नीलम पर्वत उद्यान के नाम से जाना जाता है, नीलम पर्वत उद्यान के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में बाघों की संख्या सबसे अधिक है? तो मध्य प्रदेश है। किस राज्य में बाघों की संख्या सबसे अधिक है? तो मध्य प्रदेश है, ठीक है। इसीलिए इसको टाइगर टाइगर स्टेट भी बोला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गहिर माथा समुद्री जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो उड़ीसा में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गांधी सागर जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, भगवान महावीर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? गोवा में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नाम दफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में एकमात्र कौन सा हिरन है जिसके नर के जिसके नर के चार सींग होते हैं तथा यह मृग केवल भारत में ही पाया जाता है। तो इसको देखिए को कौन सा बोलते हैं, चौसिंघा या चौसिंघा भी बोलते हैं, चौसिंगा या चौसिंघा भी बोलते हैं। मेरे कहने पर आपको इसकी इमेज ज़रूर निकाल के देखना है। इसमें क्या होता है दोस्तों, ये जो हिरण होता है तो इसका जो जैसे ये सिर है तो सिर में आगे दो सींग छोटे छोटे और पीछे दो सींग थोड़ा बड़े बड़े होंगे, ठीक है। पीछे दो सींग जो होते हैं तो बड़े बड़े होते हैं और आगे के दो छोटे छोटे सींग होते हैं। तो इस तरीके से इसके चार सींग होते हैं, ठीक है। तो इसको आप देख सकते हैं। तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, चौसिंघा या चौसिंगा, ठीक है, कोई भी बोल सकते हैं इसको, कुछ भी, ठीक है। आगे देखते हैं question, tiger state, tiger state के नाम से किसे जाना जाता है? मध्य प्रदेश को। नागार्जुन सागर बांध, सॉरी नागार्जुन सागर बांध बाघ अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो आंध्र प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन है, कार्बेट टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड में, ठीक है। कार्बेट, जिसको जिम कार्बेट पूरा नाम है, जिम कार्बेट, इसको हेली national park भी बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। और ये भारत का पहला national park था, ठीक है। आगे देखते हैं, महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ पर है? तो पोर्ट ब्लेयर में, अंडमान निकोबार में, पोर्ट ब्लेयर में। आगे क्वेश्चन देखते हैं, भारत सरकार द्वारा फूलों की घाटी को राष्ट्रीय उद्यान कब घोषित किया गया? फूलों की घाटी उन्नीस सौ बयासी में इसको राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया और ये कहाँ पर रहेगा? यूके में, ठीक है। तो आप इसको भी याद रखना, फूलों की घाटी ही आता है, फूलों की घाटी कहाँ पर है? तो यूके में, ठीक है, उत्तराखंड में यानी। और फूलों की घाटी को राष्ट्रीय उद्यान कब घोषित किया गया? तो ये उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है। केदारनाथ उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो संघाई हिरण के लिए। किसके लिए प्रसिद्ध है? संघाई हिरण के लिए, यूपी टेट में पूछा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि किस राष्ट्रीय उद्यान को हेली राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है? तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान को, जो यूके में है, ठीक है, उत्तराखंड में, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा, चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? चंदौली, मध्य उत्तर प्रदेश, चंदौली उत्तर प्रदेश में। किस राज्य को टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है? तो मध्य प्रदेश को। ग्रेट हिमालय, ग्रेट हिमालयन rastriya udayan कहाँ स्थित है? तो हिमालयन कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। ग्रेट हिमालयन और यहाँ से हिमाचल प्रदेश, ठीक है। राजा जी national park की स्थापना कब हुई थी? तो राजा जी national park की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में, और ये राजा जी national park भी यूके में स्थित है, उत्तराखंड में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नंदा देवी rastriya udayan की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बयासी में, और ये भी अपना यूके में स्थित है, ठीक है। अगला देखते हैं, अचान कमार वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो छत्तीसगढ़ में। अगला क्वेश्चन है, मुदुमलाई राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन है, राता पानी टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश में, और राता पानी टाइगर रिजर्व से ही बेतवा नदी निकलती है, ये हमारा पीछे क्वेश्चन था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पीलीभीत वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? बिहार में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में अवस्थित होने वाला पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो जिम कार्बेट, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, या तो इसको हेली national park बोलेंगे, ठीक है। और कहाँ पर है? यूके में है। कहाँ पर है? यूके में है। अगला क्वेश्चन, पुष्पगिरी वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन है, भीतरकनिका rastriya udayan कहाँ पर है? तो ये हमारा है उड़ीसा में, ठीक है। कहाँ पर है? उड़ीसा में। और ये किसके लिए फेमस है? ये हमारा फेमस है आ, खारे पानी में, खारे पानी में जो तो मगरमच्छों के लिए, ठीक है। मगरमच्छों की सबसे ज़्यादा आबादी भारत में किस राष्ट्रीय उद्यान में है? तो भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान में, आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। और खारे पानी के इसमें जो तो मगरमच्छ पाए जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कौन से वन पाए जाते हैं? तो मैंग्रोव वन। कौन से वन? मैंग्रोव वन पाया जाता है, ठीक है। मैंग्रोव वन, यहाँ पर जो पेड़ हैं तो वो कौन से हैं? मैंग्रोव वन वाले पेड़, ठीक है। और इसमें जो नदियां हैं तो नदियां कौन कौन सी? ब्राह्मणी, ब्राह्मणी और वैतरणी, इस तरीके की नदियां इस राष्ट्र राष्ट्रीय उद्यान में है, ठीक है। ब्राह्मणी, वैतरणी और इसके अलावा इसमें धमारा नदी, इस तरीके की नदियां हैं इसमें, ठीक है। तो भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, इसको आप याद रखेंगे कि भारत में सबसे अधिक इस पे जो तो मगरमच्छ पाए जाते हैं खारे पानी के, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चिनार वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो केरल में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अमराबाद टाइगर रिजर्व तेलंगाना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है केवला केवल टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो तेलंगाना में, ठीक है। और ऐसा ही क्वेश्चन आपको मिलेगा कि केवला देव टाइगर रिजर्व तो वो राजस्थान में है, ठीक है। और ये कंवल टाइगर रिजर्व है तो तेलंग तेलंगाना में। Buxa tiger reserve sorry Buxa rastriya udayan किस राज्य में स्थित है? तो पश्चिम बंगाल में। सत्यमंगलम वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है चिलचिला वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो हरियाणा में, ठीक है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो यूके में अपने स्थित है और इसको हेली national park भी बोलते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है रानी झांसी मरीन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? मरीन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? अंडमान निकोबार में, ठीक है। अमानगढ़ टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? यूपी में है, ठीक है। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन, अब हमारे यहाँ से दो क्वेश्चन और बचेगा, इसके बाद प्रैक्टिस सेशन है, ठीक है। सोनाई रूपाई वन्यजीव अभ्यारण्य, सोनाई रूपाई वन्यजीव अभ्यारण्य हमारा कहाँ पर है? तो असम में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान कौन सी नदी में है? दहिसर नदी में। कहाँ पर है? दहिसर नदी में है। और ये संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान जो दहिसर नदी में है तो ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है, ठीक है। तो आप ये याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं प्रैक्टिस की ओर, और प्रैक्टिस क्वेश्चन में हमारे क्या क्या दिए हैं। आ, तो देखिए हमारे यहाँ पे प्रैक्टिस क्वेश्चन में कौन कौन से क्वेश्चन हैं। कंच का सही कथन का चयन करना है हमको, ठीक है। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान अरुणाचल प्रदेश में है तो बिल्कुल नहीं है। कंचनजंगा चोटी कहाँ पर है? सिक्किम में, तो ये सिक्किम में हो जाएगा। मानस राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है तो मानस मध्य प्रदेश में नहीं, कहाँ पर होगा? ये असम में होता है, ठीक है, असम में है। गिर राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र में है तो गिर हमारा गुजरात में है, ठीक है। तो मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में है, ये बिल्कुल ठीक है। और याद कैसे करेंगे? मरुभूमि यानी मरुस्थल, ठीक है। तो मरुभूमि मरुस्थल भूमि को ही एक राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है, तो इसलिए यहाँ पे राजस्थान हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक। और अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे भारत भरतपुर में स्थित पक्षी अभ्यारण्य का नाम क्या है? तो भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य का नाम क्या हो जाएगा अपना? केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान। और ये कहाँ पर है?
राजस्थान में है। कहाँ पर है ये? राजस्थान में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा केवलादेव rastriya udayan का, केवलादेव rastriya udayan इसका ठीक आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कौन सा भारत का संरक्षित जैवमंडल नहीं है? कौन सा हमारा संरक्षित जैवमंडल नहीं है? तो अगस्त मलाई, अगस्त मलाई यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पे जल, जल मंड, जल मंडल लिख दिया है, यहाँ पे जल मंडल नहीं है, यहाँ पे जैवमंडल है। क्या है? जैवमंडल है। तो आपको इसको ठीक से समझना है, जैवमंडल की बात हो रही है। तो यहाँ पे अगस्त मलाई ये हमारा एक जैवमंडल है, ठीक है। इसके बाद यदि हम बात करें तो अचान कमार ये भी हमारा जैवमंडल है। ये कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में है। कहाँ पर है? ये हमारा छत्तीसगढ़ में है। अगस्त मलाई कहाँ पर है? तमिलनाडु और तमिलनाडु प्लस केरल में, तमिलनाडु प्लस केरल में है। कहाँ पर है? तमिलनाडु प्लस केरल में अपना ये अगस्त मलाई है, तमिलनाडु प्लस केरल में, ठीक है। और ये जो नोंकरेक है तो नोंकरेक अपना मेघालय में है। कहाँ पर? मेघालय में, ठीक है। तो आप इसको याद कर लेंगे। तो इसका मतलब कौन सा हमारा जैवमंडल नहीं है? दचिगाम। ये दचिगाम क्या है? दचिगाम एक national park है, ठीक है। और जैवमंडल और national park में अंतर होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। यहाँ पे जानवरों के संरक्षण स्थलों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही ढंग से मेल खाता है, कौन सा सही मिला है, ये पूछ रहा है। तो नंदा देवी, नंदा देवी ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि नंदा देवी हमारा कहाँ पर है? यूके में है, ठीक है। और अगला यदि हम देखते हैं तो नोंकरेक, नोंकरेक बिल्कुल ठीक है, मेघालय में है। बक्सा, बक्सा टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में, तो ये भी बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये कहाँ पर है? अपने वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में है। और यदि हम इस ऑप्शन की बात करें सी की, तो ये गिर वाला कहाँ पर है? गुजरात में। कहाँ पर है? गुजरात में, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारे जो तो तीन गलत हो जाते हैं और ये अपना नोंकरेक वाला बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन हम यदि यहाँ पे देखते हैं तो निम्न में से कौन सा भारत में आरक्षित जैवमंडल नहीं है? तो इनमें से गिर हो जाएगा, क्योंकि गिर एक rastriya udayan है, ठीक है। पंचमढ़ी, पंचमढ़ी ये अपना कहाँ पर है? एमपी में है। कहाँ पर है? एमपी में है पंचमढ़ी। और इसके अलावा यदि नंदा देवी बात करें तो ये अपने यूके में है। कहाँ पर है? यूके में है अपना, ठीक है। और यदि इसके अलावा हम बात करें अगस्त मलाई की, तो ये कहाँ पर है? तमिलनाडु प्लस केरल में। कहाँ कहाँ पर है? तमिलनाडु प्लस केरल में, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, सरिस्का और रणथंभौर निम्न में से किसका संरक्षित स्थान है? तो बाघ का, ठीक है। सरिस्का और रणथंभौर दोनों बाघों के लिए संरक्षित किए गए हैं। और ये कहाँ पर है? सरिस्का और रणथंभौर अपने राजस्थान में है। कहाँ पर है? राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान में है। अगले क्वेश्चनों की ओर हम बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे, अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे कि भारत में कुल भारत में कुल, भारत में कुल कितने संरक्षित जैवमंडल हैं, ये बायोस्फीयर रिजर्व है, तो 18 हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि राजस्थान के अलवर जिले में स्थित है कौन सा पार्क स्थित है, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो अपना सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। और किसके लिए? शेरों के लिए, ठीक है, शेरों के लिए फेमस है। दुधवा टाइगर रिजर्व, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो ये यूपी में है। कहाँ पर है? यूपी में है, ठीक है। और यदि हम चिनार, चिनार वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करें तो ये अपना केरल में हो जाएगा। कहाँ पर हो जाएगा? केरल में। और यदि हम दांडेली वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करें तो ये अपना कर्नाटक में हो जाएगा। कहाँ पर? कर्नाटक में हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगले क्वेश्चनों की ओर बढ़ते हैं। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान दलदली हिरण की दुर्लभ और लगभग विलुप्त प्रजातियों को बचाने वाला है, जिसे इस रूप में भी जाना जाता है। तो किस, जो वो हिरण है तो उसको किस रूप में जाना जाता है? बारह सिंघा के रूप में जाना जाता है। किसके रूप में? बारह सिंघा के रूप में जाना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सबरीमाला एक हिंदू तीर्थ क्षेत्र है, यह किस बाघ अभ्यारण्य में स्थित है? तो ये सबरीमाला मंदिर जो अपने कहाँ पर है? केरल में है। कहाँ पर है? केरल में है, ठीक है। तो यहाँ पर केरल में पेरियार नदी बहती हो और पेरियार राष्ट्रीय उद्यान भी यहीं पर हो जाएगा, ठीक है। बांदीपुर की यदि हम बात करें तो ये अपना कहाँ पर है? बांदीपुर की यदि हम बात करें तो ये अपना कर्नाटक में है। कहाँ पर है? कर्नाटक में। कान्हा की यदि हम बात करें तो ये अपना एमपी में है। कहाँ पर? एमपी में। और पन्ना वाला भी एमपी में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एशियाई काले भालू और हिम तेंदुआ इनमें से किस स्थान पर पाए जाते हैं? तो किस स्थान पर पाए जाते हैं? यहाँ पर हिम तेंदुआ लिखा है, हिम तेंदुए तो नंदा देवी, नंदा देवी यूके में पाए जाएंगे, ठीक है। यूके में नंदा देवी जो अपना राष्ट्रीय उद्यान है तो वहाँ पर मिलेंगे, जो अपने कहाँ पर है? उत्तराखंड में। और फूलों की घाटी और नंदा देवी, ठीक है। सुंदरवन कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में है, पश्चिम बंगाल में। और इसके अलावा नीचे ऑप्शन दिखा है केवल, केवला देव, तो ये कहाँ पर है? राजस्थान में। कहाँ पर? राजस्थान में। और मानस कहाँ पर है? असम में। कहाँ पर? असम में, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद करेंगे। अगला क्वेश्चन लिखा है, महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिले में सबसे पुराना, अ, सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? अ, तडोबा अंधारी, अ, बाघ प्रोजेक्ट, तो तडोबा अंधारी बाघ प्रोजेक्ट, ठीक है, महाराष्ट्र में, ठीक है। बांधवगढ़ कहाँ पे है अपने? बांधवगढ़ एमपी में है। कहाँ पर है? एमपी में, ठीक है। बांदीपुर कहाँ पे है? कर्नाटक में, ठीक है। बांदीपुर कहाँ पे है? कर्नाटक में। और दांडेली वाला कहाँ पे है? ये भी कर्नाटक में, ठीक है। तो इस तरीके से इस पेज के ख़त्म हुए। अब अगले को क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे राजस्थान के केवला देवघाना राष्ट्रीय उद्यान को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो इसको किस नाम से जाना जाता था? भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के नाम से, ठीक है। और ये अपना राजस्थान में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा सलीम अली national park के बारे में आया है। तो सलीम अली national park ये जम्मू एंड कश्मीर में है। कहाँ पर? जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। थोड़ा सा दोस्तों इसके बारे में आप ज़रूर कंफर्म करिएगा क्योंकि मुझे थोड़ा कन्फ्यूजन है।
सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में, मुझे तो लग रहा है जम्मू कश्मीर में है, आप इसको कंफर्म कर लीजिएगा। खिजादिया पक्षी अभ्यारण्य ये कहाँ पर है? ये कहाँ पर है? गुजरात में हो जाएगा। खिजादिया पक्षी अभ्यारण्य गुजरात में, ठीक है, कहाँ पर? गुजरात में हो जाएगा। और इसके अलावा मयानी मयानी पक्षी अभ्यारण्य की बात यदि करें तो ये हो जाएगा अपने महाराष्ट्र में। कहाँ पर हो जाएगा? महाराष्ट्र में हो जाएगा। तो मयानी पक्षी अभ्यारण्य महाराष्ट्र में, खिजादिया पक्षी अभ्यारण्य गुजरात में, भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य राजस्थान में, और इसके अलावा सलीम अली नेशनल सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। इसको आप ऑप्शन नंबर ए को जरूर चेक करिएगा। कौन सा उद्यान बांग्लादेश के साथ अपनी सीमाओं को साझा नहीं करता है? तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे लोग सुंदरबन rastriya udayan लगा सकते हैं, लेकिन ये नहीं है। इसमें से कौन सा होगा? कंचनजंगा rastriya udayan जो सीमा को साझा करता है, कंचनजंगा rastriya udayan जो सी, सीमा को साझा करता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है, कंचनजंगा rastriya udayan हमारा सीमा साझा करता है और ये कहाँ पर है? सिक्किम में है। कहाँ पर है? सिक्किम में है। सुंदरबन की यदि हम बात करें तो ये वेस्ट बंगाल में हो जाएगा, और यदि हम काजीरंगा की बात करें तो ये अपना हो जाएगा असम में, ठीक है। कहाँ पर हो जाएगा? असम में। और पन्ना वाले की बात करें तो ये हो जाएगा एमपी में, ठीक है। कहाँ पर हो जाएगा? एमपी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किस पशु के सर्वाधिक अभ्यारण्य हैं? तो बाघों के हैं, ठीक है। किसके हैं? बाघों के लिए फेमस है, टाइ, टाइगर स्टेट भी बोला जाता है मध्य प्रदेश को, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गुजरात के गिर राष्ट्रीय और सामान्य गिर अभ्यारण्य भारत के इकलौते वन्य जीव अभ्यारण्य है, जिनमें से कौन सा जीव पाया जाता है? तो यहाँ पर होगा एशियाई शेर। कौन सा शेर मिलता है? एशियाई शेर मिलता है भारत के गिर rastriya udayan में, ठीक है। तो आप इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, काजीरंगा rastriya udayan किस लुप्त प्राय प्रणाली प्राणी का इकलौता प्रवास प्राकृतिक वास है? तो कौन सा हो जाएगा? एक सिंग वाला गेंडा। कौन सा हो जाएगा? एक सिंग वाले गेंडा के लिए ये प्राकृतिक आवास है। गेंडों के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य कौन सा है, कौन सी है और वह किस राज्य में स्थित है? तो ये अपना कौन सा हो जाएगा? काजीरंगा rastriya udayan असम में। और जिम कार्बेट national park rastriya udayan कौन सा हो जाएगा? उत्तराखंड, रणथंभौर राजस्थान और गिर गुजरात में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कार्बेट national park किस पशु की रक्षा के लिए स्थापित किया गया है? कार्बेट national park किसके लिए स्थापित किया गया है? तो बाघों के लिए, ठीक है। बंगाल के बाघों के लिए स्थापित किया गया है, बंगाल के बाघों के लिए, ठीक है। अगले क्वेश्चनों की ओर हम यदि बढ़ते हैं तो हमारे पास यहाँ पर अगला क्वेश्चन आ जाता है, भारत में भारत में वर्ष 1936 में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान का क्या नाम रखा गया? तो हेली national park. क्या रखा गया? Hailey national park. आज इसको किस नाम से जानते हैं? जिम कार्बेट national park. और कहाँ पर है ये? उत्तराखंड में है, यूके में। कान्हा national park एमपी में है, ठीक है। कहाँ पर है? एमपी में है। भरतपुर कहाँ पे है? राजस्थान में। कहाँ पर है? राजस्थान में। और राजा जी rastriya udayan ये भी अपना यूके में यानी उत्तराखंड में, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर यदि हम बढ़ते हैं तो कीठम झील और सुर सरोवर पक्षी अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस शहर पर स्थित है? तो ये अपने आगरा में है, ठीक है। कहाँ पर है? आगरा में, ठीक है। तो आप इसको याद रखें, कीठम झील और सुर सरोवर पक्षी अभ्यारण्य, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित से कौन सा बायो बायोस्फीयर रिजर्व भारत सरकार द्वारा पहले स्थापित किया गया था? तो इनमें से कौन सा हो जाएगा? ये डेट, ये तो दोस्तों आपको डेट जब पता होगी तभी ये क्वेश्चन कर पाएंगे, ठीक है। तो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व इनमें से सबसे पहले स्थापित हुआ था। ये जो चारों ऑप्शन है इनमें से सबसे पहले नीलगिरी बायोस्फीयर बायोस्फीयर रिजर्व को स्थापित किया गया था, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं तो यहाँ पर क्या लिखा है कि उत्तर भारत में वह कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य है, संरक्षित क्षेत्र है जो गंभीर रूप से विलुप्त प्राय घड़ियाल, रेड ग्राउंड रूफर्ड टर्टल और विलुप्त प्राय गंगा नदी की डॉल्फिन के लिए प्रसिद्ध है? तो राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य। कौन सा? राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य, ठीक है। तो राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य जो हो तो हमारे इसके लिए फेमस है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर हम यदि बढ़ते हैं तो इनमें से हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा टाइगर रिजर्व कर्नाटक में अवस्थित है? तो अपना कौन सा हो जाएगा? कर्नाटक में, कर्नाटक में स्थित नहीं है, कर्नाटक में स्थित नहीं है तो कौन सा हो जाएगा? पेंच वाला, क्योंकि ये पेंच कहाँ पर है? अपना एमपी में है, ठीक है। नागरहोल, दांडेली और भद्रा ये अपने कहाँ पर हैं? कर्नाटक में, ठीक है। तो ये कुछ दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दान दांडेली, नागरहोल जैसे देखिए हर हर क्वेश्चन में ये ऑप्शन दे देता है। देखिए यहाँ पर भी दांडेली दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, निम्नलिखित में से कौन सा rastriya udayan पूर्वी हिमालय क्षेत्र में सबसे बड़ा संरक्षित क्षेत्र है? तो नामदफा, नामदफा rastriya udayan, और ये नामदफा rastriya udayan, ठीक है, सबसे बड़ा हिमालय क्षेत्र का है। तो नामदफा rastriya udayan कहाँ पर हो है? अपने अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में है, ए आर में, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में। केबुल लामजाओ कहाँ पर है? मणिपुर में, ठीक है, मणिपुर में। और मैंने इसको बताया कि ये लोकटक झील में है, ठीक है, एकमात्र तैरता हुआ, ठीक है। और यहाँ पर जो हिरण पाए जाते हैं उसको डांसिंग हिरण या उछलता हुआ हिरण बोला जाता है। बांदीपुर की यदि बात करें तो ये अपने कर्नाटक में है। और जिम नेशनल, जिम rastriya udayan की बात करें तो ये अपने कहाँ पर है? यूके में है, उत्तराखंड में, ठीक है। तो हमने पूरे प्रीवियस और क्वेश्चन भी किए और मुझे उम्मीद है कि ये आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है। इसके आगे हम नेक्स्ट लेक्चर भी लेकर के आएंगे जो स्टैटिक जीके का होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे। और ये ramban रियल में काफ़ी अच्छी बुक है प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये ठीक लगा होगा। आगे लेक्चर हम लेकर के आएंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही रखते हैं, धन्यवाद।